यूपी के उन्नाव हिंदू जागरण मंच ने चीनी सामानों का बहिशकार कर सरकार से तिबद को स्वतंत्र देश घोशित करने की मांग की। उन्नाव में हिंदू जागरण मंच के प्रांतिय मंत्री और प्रभारी विमल दुएदी के नेतरतों में पदाधिकारियों ने चीनी सामानों का पुटला बड़े चुराहे पर जलाया और चीनी सामानों का पूर बहिशकार करने की लोगों से अपील की। काहिराना हमला करता है लेकिन भारति ouvert़ी सेना के जाबाँज सैनिकों ने चीन को करारा जवाब दिया है उन्होंने कहा कि वह विवक्ष बी अपील करते हैं कि सभी मद्वे भुलाकर सरकार के साथ खड़े हूं ताकि चीन को जवाब दिया जा सके। इस जोरान मंच के जिला अध्यक्ष अजय त्रिवेदी, नगर अध्यक्ष विकास सिंग सेंगर, नगर महामंत्री धर्मेंद शुकला, युवा प्रभारी मनीश अवस्ति समेत कई लोग मौजूद रहे इस तरह से आ रहा है कि पूरी तरह से चीन, जिस तरह से अपने वहां खड़े किये हैं, वहांनों पर लग रहा है कि पूरू हत्यारों के साथ, वहां लेस अतियार बाडर पे खड़े किये हैं, तो लगता है कि वह युद्ध की स्तिती में हैं, और भारत की सेना पूरी तरह से तैयार है उसको मोटर जवाद देने के लिए, और ये नया भारत है, मोदी जी के नेतत में भारत कभी पीछे हटने वाला नहीं है, जिस तरह होगा कि लगभग 20 सेनिकों के हता हो, तो हमारे लोगों की जानकारी ही, वैसे सेम दे 43 सेनिकों चीन के मारे जा चुके हैं, और जहां तक अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग 300 सेनिक चीन के मारे जा चुके हैं, ये बड़ी भारती सेना की वह है, और भारती सेना को मैं बढ़ाई देना चाहता हूं कि भारती सेना हर तरीके से अच्छा मैं पूरा देश भारती सेना के साथ है हम सब साथ है। बुक्ती देजी हम से अच्छा मैं पूला देश मैं पूला देशा देश पूला हुआ है।